क्या हमें किसी actor, cricketer या किसी भी influencer की बात मान करके तुरंत किसी game app को download कर लेना चाहिए गाइज ये एक बहुत बड़ा question है आज की date में क्योंकि marketing की दुनिया है marketing की दुनिया पूरी तरीके से change हो रही है यहाँ पर बड़े-बड़े cricketers, बड़े-बड़े actors जो है game apps का add कर रहे है शारुखान करते हैं, A23 app का, Mr. Dhoni sir करते है यहाँ पर Winzo app का और इसी तरीके से कई सारे game apps है लेकिन ये सारे game apps तो guys फर्जी नहीं हो सकते इसलिए मैंने यहाँ पर कुछ दूनों पहले वीडियो देख रहा था मैं research कर था Winzo के उपर तो मुझे पता चला कि लोग Winzo के बारे में काफी कुछ चीजे बता रहे है तो मुझे लगा कि हाँ मुझे इस app के उपर research करनी चाहिए तो मैंने यह game डाउनलोड किया और इसके बाद मैंने इसे खेला तो guys उससे पहले मैं आपको इसका conclusion बताना इससे पहले कि यह fake है जन्मने एक चीज बता दूँ कि यह app आपको play store पर नहीं मिलेगा क्योंकि यह एक real money app है और real money apps जो है वो play store suspend कर देता है तो इसलिए आपको जब यह app डाउनलोड करना है तो आपको मैं description में link भी दे दूँगा यह आप जा करके google से search करके वहाँ से डाउनलोड कीजिए आप इस app को क्योंकि play store पर कई सारे winzo के नाम से फरजी apps भी है जो winzo का same logo लगा रखा है हलाकि नाम दूसरा है या winzo नाम भी मिल जाएगा ऐसे भी कई apps है तो play store पर जो winzo नाम से app है वो fake apps है और हो सकता है कई लोग उन apps को डाउनलोड कर रहे है इसी वज़े से winzo के बारे में गलत सोच बन रही है लेकिन यहाँ पर मैंने अभी winzo का game खेला पैसे भी कमाए कुछ लेकिन मैंने यहाँ पर withdraw करके नहीं देखा इसलिए मैं खुद अभी यह नहीं कह रहा हूँ आपसे कि winzo का app सही है या गलत है क्या है इसकी सचाई यह खुद हम अभी withdraw करके पैसा withdraw करके देखेंगे उसके बाद ही decide करेंगे कि क्या winzo का app जो है यह सही है genuine है या fake है तो सीधे चलते में मोबाइल की screen पर और मैं proof के साथ आपको दिखाता हूँ कि क्या winzo से पैसा withdraw होता है क्या यह app genuine है या fake है तो गैस देखिए मैंने अभी एपना winzo का app open कर लेता हूँ यह दोनी सर आ चुके है यह एड करते हैं इसका brand ambassador है winzo के तो इनका photo यहाँ पर आपको जब आप open करते हैं तो दिखता है यहाँ पर मैंने app को open कर लिया है अब देखिए यहाँ पर बीच में center वाला option जो है center home वाला option इसका खुलता है हमको right bottom पर जा रहा है wallet के option पर और without any wasting time हम सीधे withdraw पे click कर देते हैं जो center में withdraw दिख रहा था उस पर click किया इसके बाद यहाँ पर दिखा रहा है तीन रुपे minimum withdraw कर सकते हैं paytm से bank transfer से amazon पेसे और UPI से अगरा आपको करना है phone पेसे करना है तो 30 रुपीज आपको चाहिए होंगे तो इस तरीके से यहाँ पर paytm के साथ कुछ collaboration नजर आ रहा है तो हमने paytm के थू ही हम withdraw कर गें क्योंकि 6 रुपे ही है भी account के अंदर तो यहाँ पर जैसे ही मैंने click किया तो दिखा रहा है कि 10 आप 6 रुपे ही withdraw कर सकते हैं तो 6 रुपे का मैंने फिर amount यहाँ पर modify करके डाल तो इसको चल करके एक बार paytm के app में ही हम चल करके देखिए यहाँ पर पैसा कट भी गया है इसके नीचे आपको यहाँ पर दिखेगा आपको पास्वुक जो लिखा हुआ है यहाँ पर आपको नीचे आपका बैलेंस दिखा जहाँ पर लिखा हुआ है cashback received तो देख लेते हैं कहां से आया है तो गाईज यहाँ पर लिखा हुआ है विंजो तो इसका मतलब विंजो से यहाँ पर आप देख सकते हैं विंजो से मैंने कम ही गेम खेलते से 6 रुपे का ही मेरे पास amount था तो मैंने उसको withdraw किया यहाँ पर 6 जब withdraw किया तो उसमें से 30 पैसे का amount यहाँ पर deduct हो गया है वो payment gateway वगरा के charges से रहते हैं तो वो deduct होकर के 5.7 रुपीज मेरे account बे ट्रांसफर हो गए है तो गाईज तो गाईज यहाँ पर हमने यह देखा कि विंजो एब जो है वो withdrawal तो देता है withdrawal उसे time से हो जाता है लेकिन अ भी काफी ज़्यादा लोगों को देखने को मिल रहे हैं काफी challenges आ रहे हैं तो इनके उपर भी मेरी research चल रही है हमारे इस channel पर हम game apps के बारे में reviews लेकर क्याते रहते हैं बताते रहते हैं कि कौन सा game app fake है कौन सा genuine है तो इस तरीके से हम आपको नए नए earning apps भी बताते रहते है तो please हमारे channel को subscribe कीज़े guys हमारा channel अभी नया है मिलते हैं फिर किसी वीडियो में guys तब तक के लिए मुझे दीज़े जाज़त और guys हमारा जो वीडियो है daily शाम को 5 बज़े आता है तो please subscribe करके bell icon को ज़रूर दबा लेना मिलते हैं कल शाम 5 बज़े तब तक के लिए मुझे दी जाज़त जहन जाबरद